जो पत्र वाचन वे हों के लिए बार और दो पत्र में बहुत विश्य सुख सा शेयर करना चाहूँगी मैं अलका राओ मैं का दिकी का इसलिए शेयर करना चाहूँगी कि जब वेस्ट में सफरेज मुवमेंट हुआ तो महिलाओं को यह प्रतीत हुआ कि अधि हम खुद नहीं लिखेंगे तो हम अपने सफरेज को नहीं दर्ज नहीं कर पाई हो तो माली जब महिलाओं नहीं लिख पाई हो तो उनकी जनरेशन जिए लिखती है तो मैं सुखती हूँ कि सच्छा कोई ताम किसी भी संभोष्ठी क क्यालेगी होगा और ऑट की का विमन राइटीघंग फेमिनिस राइटीग की जो बात हुई व इसे दिश्टी से शुड़ू हुए और आज जैसे दो प्रयास होए को मैं सुखती हूँ कि सच्छा कि प्रयास इसी भी संभोष्ठी के लिए हूँ की फंप्त्र हुए अब रा संबाद के माध्यम से हर्दम मैंने इंको सुना है और सुनके बहुत सरस्ता के साथ जो चीजे देखने में आती है वो समझ में आती है इसमें पर अभी नई रिद्यार्थी को जिनों ने चर्चा किना है मैं इसे कुछ भी में थोड़ा सा बोलना चाहते हुँ यह आजादी का अमरित महसब कभी मन में प्रश्ण उठा क्या अमरित महसब जिनों ने आजादी का अमरित चखा हुआ उनका महसब और अमरित कोई आसानी से नहीं मिलता रहा हमारे पास संदर्भय देवता और असुरों का युद हुआ तो बहुत गहनत करने पड़ी समुझ अमरित मिला सिखिजम में हम पढ़ते हैं कि अमरित जिसने चखा वो खाल्जा कहला रहा तो वो आजादी का जो अमरित चखने वाले लोग थे उनको हम याद करते हैं इसमें और 75 वा बर्श है अमारे आजादी का और आपको यह भी पता होगए कि 75 सफ़ता ही चलेगा यह य जो लोग विस्मित होगें मैं तो अभी आपसे बात कर रहे थी कि विस्मित क्या विस्मित ही मही नहीं थे तो विस्मित कहां से होगे तो जो दर्ज नहीं हुए इतिहास में तो दर्ज थे हो पर इतिहासकारों ने दर्ज नहीं किये और इतिहासकारों ने क्यों नहीं हाड़नायन है, मैं खुद भी उधियास का हूँ, मान के जबती हूँ कि कोई उधियास कार, कितना भी objective कहता हूँ, objective नहीं लिखता है, subjective लिखता है, कहीं न कहीं, कोई न कोई परिस्थिती जन्य इसकितियां होती ही, जिनके कारण देखने को देखिये, तो जो विस्मित हो कर समरन करना है, और विशेश तक महिलाएं हैं, और मैं सोच चूँ कि महिलाओं जैसा रोल, इसी भी छेक्र में कोई नहीं मिखा सकता, जिस तरीके से जीवन जीती हैं, जो भावनाएं हैं, जो अभिव्यक्ती हैं, वो पुरुष के पास होई नहीं सकते हैं, बले वो आजा मैशा सो मर्दनी को समर्पत करने पड़े, तक उन्होंने विजय प्राप्ती की, देवता पीछे हो गए, असमों से यलरने के लिए, और उसी संस्कृती में, आज हमी प्यास करना पड़ रहा है कि इनको वापस आशिये से हंदर लेके आएं, इनना सोच क्यों कि यह इतना हो आएं, मैं जा आएं, इस रिखिशा अखतम नहीं हो, इस रिखिए प्राप में जाए, वह रहा है कि रुखानी उसने से रिखिए सम करते होगा दोग बाद में कि अधर लेता होगा, इसे प्रेपर देते होंगा, आप आप जितेहों कि पूरी पार कुरी थीम का, कि मुझे जो भी आसर देवियते हैं, हर्की जिशां सभी सिखिया इसम है, और वे भी कुछ सुनने को और देने को मेंदे होता है, बहुत बहुत थामेवाद, जैने हैं।